हेलो फ्रेंड्स, welcome है आपका एक नई क्लास के साथ, एक नई वीडियो के साथ। तो शुरू करते हैं। तो शुरू ये करेंगे कि UP Ro ARO का एग्ज़ाम होने वाला है, स्पेशल उसके लिए बात करेंगे। तो यूपी ARO RO के लिए बात करेंगे बहुत सी चीज़ों की, और यूपी स्पेशल को भी पढ़ेंगे। तो <clears throat> शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश संबंधित चीज़ों को, उत्तर प्रदेश संबंधित तथ्यों को। तो जो उत्तर प्रदेश है हमारा, जो उत्तर प्रदेश राज्य है उसकी बात करेंगे, जैसे बजट की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश अन्य चीज़ों की बात करेंगे धीरे धीरे, और सारी चीज़ों की बात कर लेंगे कि आखिर में उत्तर प्रदेश जो है वो क्या स्थिति में है, कैसी स्थिति में है। शुरू करते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तो साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी करें अगर पसंद आता है तो। तो उत्तर प्रदेश एक सामान्य परिचय की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश एक सामान्य परिचय, उत्तर प्रदेश एक सामान्य परिचय की बात करते हैं, ठीक है, सामान्य परिचय। तो सामान्य परिचय में ये है कि उत्तर प्रदेश जो राज्य है उसकी अवस्थिति क्या है, पहले तो ये देखते हैं अवस्थिति क्या है उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश की अवस्थिति के बारे में आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश की अवस्थिति क्या है। तो कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है ये भारत का राज्य, तो सीधी सी बात है। तो कर्क रेखा के उत्तर में, ये बात सही है, कर्क रेखा के रेखा के उत्तर में अवस्थित है, उत्तर में अवस्थित है, ये बात सही है, कर्क रेखा के उत्तर में। तो <clears throat> अगर ऐसे बात करें तो भारत की बात करें तो भारत की जब ये बात कर ले रहे हैं अपन लोग, तो भारत की बात कर ले रहे हैं, तो ये भारत का अगर नक्शा ये रफली बना दूं मैं, तो भारत के नक्शे में <laughs> ये भारत का नक्शा नहीं है वैसे तो, ठीक है, तो ऐसे ही बना दिया था जल्दबाजी में। तो भारत के अगर नक्शे की बात करूं तो मैं, तो ये तो यहाँ से होके कर्क रेखा जाती है, यहाँ से कर्क रेखा इधर से जाती है, और कर्क रेखा के ऊपर यहाँ पे उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, तो ये उत्तर प्रदेश है ये, ठीक है। तो कर्क रेखा कहाँ, उत्तर प्रदेश की कहाँ अवस्थित है, कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, ये बात पहली बात। दूसरी बात यह है कि कर्क रेखा वो जो उसका अक्षांशीय विस्तार है, उसका अक्षांशीय विस्तार जो है, अक्षांशीय विस्तार है, अक्षांशीय अक्षांशीय विस्तार जो है वो उसका साढ़े तेईस डिग्री से लेकर तेईस डिग्री बावन मिनट, तेईस डिग्री बावन मिनट नॉर्थ से, नॉर्थ से तेईस डिग्री बावन मिनट नॉर्थ से इकतीस डिग्री, इकतीस डिग्री अट्ठाईस, इकतीस डिग्री अट्ठाईस मिनट नॉर्थ तक है, ठीक है। ये अक्षांशीय विस्तार है, ये अक्षांशीय विस्तार है। वहीं अगर इसकी देशांतरीय विस्तार की बात करें, देशांतरीय विस्तार की बात करें तो देशांतरीय विस्तार की ही बात कर ले रहे हैं। तो देशा जो अक्षांशीय विस्तार है वो क्या है, वो ये बार एक क्वेश्चन आया था, तेईस डिग्री बावन मिनट नॉर्थ से इकतीस डिग्री अट्ठाईस मिनट नॉर्थ तक है, ये अक्षांशीय विस्तार है इसका। कैसा विस्तार है, अक्षांशीय विस्तार है। कैसा विस्तार है, अक्षांशीय विस्तार है। वहीं देशांतरीय अगर विस्तार की बात करें तो देशांतरीय विस्तार जो है सतहत्तर डिग्री से सतहत्तर डिग्री तीस मिनट, नौ ईस्ट से सतहत्तर डिग्री तीस मिनट ईस्ट से लेकर चौरासी डिग्री चौरासी degree thirty nine minute east तक है। ये ईस्ट तक है, ये इसका देशांतरीय विस्तार है। ये अक्षांशीय ऊपर वाला अक्षांश होते हैं, नीचे वाले देशांतर होते हैं। तो ये अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है, ठीक है। इतनी बात हमने कर ली। अक्षांश रेखाएं क्या होती हैं? वो जो खड़ी लाइन होती है, देशांतर जो लेटी लाइन होती है और खड़ी लाइन होती है वो देशांतर रेखाएं होती है। सपोज करो ये पृथ्वी है और पृथ्वी को अगर ये बीच में से बांटते हैं तो ये वाली जो रेखाएं हैं ये देशांतर रेखाएं कहलाती हैं और ये जो रेखाएं कहलाती हैं, ये जो ये वाली रेखाएं अक्षांश रेखाएं कहलाती हैं। ये अक्षांश और ये ले, लेट वाली देशांतर रेखाएं कहलाती हैं। इतनी बात है, आगे चलते हैं। ये यूपी के हम बारे में बात कर रहे हैं, यूपी स्पेशल के बारे में बात कर रहे हैं, यूपी के पेपर के बारे में बात कर रहे हैं, आर ओ ARO की। इतनी बात मैंने जब कर ली है तो उसके बाद जो क्षेत्रफल है, इसकी क्षेत्रफल की बात कर लें एरिया के, यूपी के एरिया की, तो उत्तर प्रदेश का जो एरिया होता है, उत्तर प्रदेश का जो एरिया है, एरिया है या क्षेत्रफल है, तो उत्तर प्रदेश का जो एरिया है वो है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर कह सकते हैं, वर्ग किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर कह सकते हैं या वर्ग किलोमीटर कह सकते हैं। दो लाख चालीस हज़ार जो है भारत इसका उत्तर प्रदेश का जो है एरिया है। दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस जो है उत्तर प्रदेश का एरिया है, जो पूरे भारत के जो क्षेत्रफल का, जो पूरे भारत के क्षेत्रफल का कितना है, जो एरिया इसका जो है <clears throat> जो दो लाख दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर जो एरिया है वो पूरे भारत का, पूरे समस्त पूरे भारत का, पूरे भारत का, वो पूरे भारत का seven point seven point seven point three three percent है, seven point three three percent है पूरे भारत का। उत्तर प्रदेश जो एरिया है, उत्तर प्रदेश का एरिया वो पूरे भारत का seventy seven point three three percent है। कितना है? Seven point three three percent है पूरे भारत का। ये उत्तर प्रदेश की बात चल रही है, ठीक है। तो और बात करते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से, जो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो उत्तर प्रदेश है, क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी जो है कौन से नंबर का आता है बता सकते हैं? क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी जो है दृष्टि से चौथे चौथे नंबर पे या चौथे नंबर पे चौथा स्थान आता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी का, उत्तर प्रदेश का चौथा स्थान आता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से यूपी का कौन सा स्थान आता है? फोर्थ नंबर आता है, चौथा स्थान आता है यूपी का। फिर आगे जो बात हम इसकी करना चाह रहे हैं वो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का चौथा बड़ा राज्य है और चौथा स्थान आता है और चौथा बड़ा राज्य है, चौथा स्थान भी आता है और चौथा बड़ा राज्य है। अभी राज्य पॉपुलेशन की बात नहीं कर रहे हैं, अभी एरिया की बात कर रहे हैं, ये इसके एरिया की बात कर रहे हैं। चौथा सबसे बड़ा राज्य है, नौ लाख दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर के साथ और seven point three three percent भूमि के साथ उत्तर प्रदेश जो है वो भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। अब चलते हैं इसकी बात नामकरण की, और नामकरण की बात चलती है तो उत्तरी उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रांत 1834 में इसका नामकरण पड़ा। उत्तरी पश्चिमी, इसको बिगाड़ दे रहा हूँ, और उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रांत जो है इसका नामकरण पड़ गया था। तो उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं हम, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश विशेष की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो <clears throat> Uttar Pradesh का जो नाम पड़ा 1834 में पड़ा, मैं 1834 में पड़ा एक नाम जिसको उत्तर, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत कहते हैं, सीमांत, उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत नाम पड़ा, वो 1834 में पड़ा। नामकरण की बात कर रहे हैं। अब नामकरण, यूपी के जो नामकरण कैसे पड़ा, क्या क्या नाम पड़े, इसकी बात कर रहे हैं। और 1834 में उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रांत इसका नाम पड़ा। उसके पश्चात उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रांत एवं अवध पड़ा। इसके पश्चात उत्तरी पश्चिमी, उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रांत, प्रांत अवध, अवध उन्नीस, अठारह सौ सतहत्तर में पड़ा। उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत 1877 ईस्वी में पड़ा और पढ़ता चला चलता रहा। फिर उसके बाद एक और नामकरण पड़ा, एक और नामकरण पड़ा, क्या पड़ा, जस्ट अ मिनट। तो इस तरह उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रांत अवध जो 1877 तक इसमें नाम पड़ गया। उसके बाद आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत नाम पड़ा, आगरा, आगरा एवं, आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत नाम पड़ा। जस्ट मिनट प्लीज। फिर इसका जो है आगरा एवं, इस, फिर इसका आगरा एवं, आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत, आगरा एवं अवध का, अवध का संयुक्त प्रांत नाम पड़ा, संयुक्त प्रांत नाम पड़ा, आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत नाम पड़ा 1902 में, 1902 ईस्वी में नाम पड़ा आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत नाम पड़ा। और फिर उसके बाद संयुक्त प्रांत भी नाम पड़ा, इसका संयुक्त प्रांत नाम पड़ा, संयुक्त प्रांत जो नाम पड़ा जो 1937 में पड़ा, 1937 तक ईस्वी से रहा, 1937 ईस्वी में पड़ा या से रहा। तो इस तरीके से इसके यूपी के नाम बदलते गए। और उत्तर प्रदेश 24 जनवरी 1950 से वर्तमान तक है। और उत्तर प्रदेश जो उत्तर प्रदेश नाम है वो 24 जनवरी, क्वेश्चन आता है 1950 से अब तक नाम है। तो ये यूपी की नाम की उसकी उसकी कह सकते हैं एक निरंतर उसके नाम बदलाव की एक प्रक्रिया है। नाम बदलाव का एक स्ट्रक्चर है कि पहले 1934 में जो है उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत रखा गया, फिर उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत अवध कर दिया गया 1877 में, फिर आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत बोल दिया गया 1902 में, आगरा एवं अवध का संयुक्त प्रांत बोल दिया गया 1902 में, और संयुक्त प्रांत उन्नीस सौ सैंतीस से पड़ा। उसके बाद उत्तर प्रदेश 24 जनवरी 1950 को इसका नामकरण हुआ। उत्तर प्रदेश 24 जनवरी 1950 को इसका नामकरण हुआ। और इस तरीके से जो है ये इसकी जो है पड़े जाते हैं उत्तर प्रदेश के नाम। नेक्स्ट चलते हैं, इसके नामकरण की हमने बात कर ली और इसकी अवस्थिति की बात कर ली, क्षेत्रफल की बात कर ली, अब पुनर्गठन की बात कर ले रहे हैं। तो पुनर्गठन हुआ इसका, <clears throat> तो इसका पुनर्गठन हुआ तो उसकी बात कर ले रहे हैं। तो इसके पुनर्गठन में थोड़ा सा उत्तर प्रदेश का अगर जाने कि उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन, उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन कैसे हुआ, तो उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन 24, उत्तर प्रदेश का पुनर्गठन 24 जनवरी, 24 जनवरी 1950 को हुआ। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश नाम से इसका गठन हुआ, उत्तर प्रदेश के नाम से इसका नाम से इसका गठन हुआ। प्रदेश के नाम से जब आज़ाद हो गया देश, नाम से इसका इसका गठन हुआ। ठीक है, इसका गठन हो जाता है उत्तर प्रदेश नाम से। उसके बाद इसकी 1 जनवरी 1956 को पुनर्गठन हुआ। 1 जनवरी <clears throat> 1956 को पुनः पुनर्गठन हुआ। 1 जनवरी 1956 को पुनर्गठन हो जाता है, ये बात याद रखनी है। तो जो वर्तमान नाम है वो 24 जनवरी 1950 को भारत के पास आया, भारत के राज्य क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के पास आया। उसके बाद 1 जनवरी उन्नीस सौ छप्पन को पुनर्गठन हुआ। यह भी क्वेश्चन आता है कि यूपी का पुनर्गठन कब हुआ, तो 24 जनवरी जो है 1950 नहीं, 1 जनवरी 1956 है। इसके बाद फिर जो है और एक और जो है नौ, नौ, नौ नवंबर, फिर, फिर से पुनः नौ नवंबर, नौ नवंबर, नौ नवंबर, नौ नवंबर, यहाँ पे बिंदी भी लगा सकते हैं, नौ नवंबर, नौ नवंबर बर कैसे ऐसे लिख लो, नहीं या नवंबर, नौ नवंबर या नौ नवंबर, नवंबर नौ नवंबर <clears throat> 2000 को, नौ नवंबर 2000 को फिर से जो यूपी का पुनर्गठन हुआ, फिर से उत्तर प्रदेश का तेरह जिलों को पृथक पृथक करके तेरह जिले अलग कर दिए, तेरह जिले बना दिए। पूछ लेता है कभी कभी तेरह जिले काट के तेरह जिले पृथक करके एक नया राज्य बनाया जिसका नाम था तेरह जिले अलग करके, थर्टीन जिले अलग करके अलग करके और बना दिया गया आपका एक उत्तराखंड, और तेरह जिले करके अलग उत्तराखंड को बना दिया गया। ठीक है, उत्तराखंड बना दिया गया। पहले उत्तरांचल था, अब जो है उत्तराखंड नाम इसका पड़ गया यूपी से नौ नवंबर उन्नीस सौ, नौ नवंबर दो हज़ार को। तो इस तरीके से ये यूपी के जो है नामकरण की पूरी प्रक्रिया है। ठीक है, उसके बाद हम चलते हैं कि राजकीय चिन्ह क्या है यूपी के, तो इस पर यूपी की बात कर ले रहे हैं। तो यूपी के अगर राजकीय चिन्हों की बात करें तो काफ़ी अच्छे अच्छे इसके राजकीय चिन्ह हैं, और जो परीक्षाओं में आते हैं अक्सर कि आर ओ ARO की, यूपी पी सी एस की परीक्षा में, अन्य में, पुलिस में, तो ये आपसे पूछ लेता है कि राजकीय चिन्ह क्या है यूपी के। तो यूपी के राजकीय चिन्ह की बात अब हम करेंगे तो राजकीय चिन्ह की बात कर ले रहे हैं। तो यूपी का राजकीय चिन्ह उत्तर प्रदेश दिवस पहले मनाते हैं। उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है इसकी पहले बात कर रहे हैं, तो 24 जनवरी को मनाया जाता है, अभी आने वाली है। उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाएगा 24 जनवरी को, आने ही वाला है। उसके बाद जो है राजकीय वृक्ष बनाया जाता है। राजकीय वृक्ष जो है राजकीय, इसका राजकीय एक वृक्ष है जिसको, जिसको हम अशोक के नाम से जानते हैं। राजकीय वृक्ष है जिसको हम अशोक के नाम से जानते हैं। और राजकीय पुष्प भी है, राजकीय पुष्प भी है पलाश, जिसको हम पलाश के नाम से कहते हैं, जानते हैं पलाश। और उसके बाद राजकीय पशु भी है, राजकीय पशु भी है। इसके बाद राजकीय पशु भी है, पशु जिसको बारहसिंगा के नाम से जानते हैं, बारह सिंगा, सिंहा या सिंगा, बारह सिंगा के नाम से जानते हैं। और राजकीय पक्षी भी है यूपी का, राजकीय पक्षी भी है यूपी का, जिसको सारस या क्रौंच के नाम से जानते हैं, जिसको सारस या क्रौंच के नाम से जानते हैं। ये यूपी की जो है अभी क्या है, चिन्हों की बात चल रही है। तो राजकीय चिन्ह के बारे में बात चल रही है। राजकीय चिन्ह एक व्रत में दो मछली है। अगर राजकीय चिन्ह की बात करें, राजकीय चिन्ह की बात करें, राजकीय चिन्ह, तो राजकीय चिन्ह की बात अगर करें प्रॉपर, तो एक व्रत में, एक व्रत में, एक व्रत में दो मछली एक तीर धनुष है, दो मछली हैं एक व्रत में, दो तो मछली हैं, और, और एक, एक तीर धनुष है, तीर धनुष है, ठीक है। ये उन्नीस सौ सैंतीस से जो है एक्सेप्ट किया गया है, ये उन्नीस सौ सैंतीस से एक्सेप्ट कर लिया गया है कि ये इसका जो है राजकीय चिन्ह होगा। इस तरीके से द्वितीय जो है राजकीय भाषा हिंदी है। राजकीय भाषा इसकी अगर जाने उत्तर प्रदेश की तो राजकीय भाषा जो है हिंदी है, राजकीय भाषा जो है वो हिंदी है। लेकिन साथ ही साथ द्वितीय भाषा भी है यूपी की, यूपी की द्वितीय भाषा भी है राजकीय भाषा, तो वो आपकी द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू है, उर्दू, उर्दू जो उन्नीस सौ नवासी से स्वीकार है, जो उन्नीस सौ नवासी से रखी गई है उर्दू। तो राजकीय भाषा हिंदी भी है और उर्दू भी है जो उन्नीस सौ नवासी से रखी गई है, eighty nineteen eighty nine UP, UP में दो राजकीय भाषाएं, एक हिंदी और एक उर्दू। उर्दू उन्नीस सौ नवासी से उतनी है राजकीय भाषा जितनी कि हिंदी। इस तरीके से ये हमने राजकीय चिन्हों की बात करी है। और राजकीय चिन्हों के बाद हम अन्य चीज़ों की हम बात करेंगे, प्रशासन की चीज़ों की बात करेंगे, विधायिका चीज़ों की बात करेंगे। तो नेक्स्ट बढ़ते रहेंगे। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें, ऑल वाले को जो है ओके करें, जिससे आने वाली सारी वीडियो आपको मिलती रहे। तो आप बने रहिए मेरे साथ, तैयारी आपकी अच्छे से हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं एक नई क्लास के साथ, एक नए लेक्चर के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।